अजिस सल्वा इससे पहले हमने किम्याई माद्दों के बारे में मालूमात हासिल की अब हम मजीद किम्याई माद्दों के बारे में मालूमात हासिल करेंगे नम्बर एक पाउडर कोटिंग लोहे की अश्या को जंग से मेफूज रखने के लिए और रंग के जरीए ज्यादा मोटी तै चड़ाने के तरीके को पाउडर कोटिंग कहते हैं इस तरीके में पॉलेमर रेजिन रंग और दिगैर अजज़ा को जगजा करके पिखलाया जाता है बाग में थंडा करके इस आमेजे का बारिक सफूफ तैयार किया जाता है पाउडर की कोटिंग मजबूत मोटी और दिलकश होती है नमबर दो इनोराइजिन इलूमिन धात का हवा के आक्सिजन के साथ तामूल होकर खुदरती तोर पर एक हिफाज़ती तैय सतै पर तयार होती है इस अमल को इनोराइजिन कहते हैं बड़की तजजिये के जरीए एनोराइजिन की जा सकती है बड़की तजजिया खाने में फलकाया तेजाब लेकर इसमें एलुमीनियम की शय मजबग बड़की रे के तौर पर डुबवई जाती है बड़की रो गुजारी जाने पर मन्फी बड़की रे पर हाइडोजन गयास और मजबग बड़की रे पर आक्सिजन गयास खारीज होती है नमबर तीन सेरैमिक गैर कारबनी शय को पानी में मिला कर मख्सूस शकल दी जाती है फिर इसे भून कर दाफे हरारत को दफा करने वाला माददा बनाया जाता है इसे सेरैमिक कहते है कुमार के बनाये हुए मित्ती के बरतन छट पर बिछाये जाने वाले मंगलोरी कैलू इटे, कफसासर, टेरिकोर्ट की चीजे ये तमाम चीजे सेरैमिक की मिसाले है फार बिछने ये दिस